Hello, welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं। आज का टॉपिक है सर दर्द को लेकर। सर दर्द आजकल बहुत ही आम समस्या बन चुकी है। आ, कुछ लोगों को सर दर्द होता है तो सीधा यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से स्टार्ट होता है, लेकिन कुछ लोगों के सर दर्द जो होता है ये बैक से स्टार्ट होता है, पीछे से पीछे से स्टार्ट होता है और पीछे ही इतना दर्द होता है, इतना भयंकर दर्द होता है कि मतलब जो पर्सन होता है इसको दर्द होता है वो उसको लेटने बैठने में भी प्रॉब्लम होती है। यहाँ तक कि अगर आँखों में भी इतनी प्रॉब्लम होती है कि अगर झुक रहे हैं तो भी प्रॉब्लम हो रही है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि किस वजह से होती है, इसके बहुत सारे वजह हो सकती हैं। देखिए, सर दर्द के 150 ऐसे लक्षण हैं जिसकी वजह से, 150 ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से सर दर्द हो सकता है। तो अगर मैं एक एक कारण गिनाने बैठ जाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए आ, मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताऊंगी जिसकी हेल्प से आप अपने सर दर्द को दूर कर सकते हैं। आ, सर दर्द की समस्या बहुत ही गंभीर रूप ले सकती है। ये किसी भी वजह से हो सकती है। हो सकता है कि आप ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं इस वजह से हो रहा हो आपके सर में दर्द, या ऐसा भी, भी हो सकता है कि नसों में सूजन आ गई हो इस वजह से हो रहा हो दर्द, क्योंकि नसों में जब सूजन आ जाती है सर की तो भी दर्द होना स्वाभाविक है, होने लगता है सर में दर्द, आधे सर में दर्द होने लगता है। किसी को माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है, नसें ब्लॉकेज हो जाती हैं तो भी सर में दर्द होने लग जाता है। तो बहुत से ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से सर में दर्द होने लगता है। तो लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको घरेलू उपाय से सही नहीं किया जा सकता है। सर दर्द में आप घरेलू उपाय अगर यूज करेंगे तो बहुत जल्दी इफेक्ट पड़ेगा उसका। तो चलिए बता देती हूँ क्या है वो घरेलू उपाय। कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताऊंगी जो कि मैंने खुद यूज करे हैं और मुझे खुद रिलीफ मिला है उनसे। एक्चुअली मैंने कल वीडियो नहीं डाली थी, उसका एक कारण था क्योंकि मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो जब मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, मैंने कुछ घरेलू उपाय अपनाए तो जिसकी वजह से मुझे रिलीफ मिली और मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी वो घरेलू उपाय शेयर किए जाएं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए।
सबसे पहला और जो का, सबसे कारगर उपाय है वो है हेड मसाज। सिर के पिछले हिस्से में दर्द की बात हो या और कहीं किसी भी आपके बॉडी पार्ट में दर्द हो रहा है तो गुनगुने तेल से मालिश करने से बहुत फ़ायदा मिलता है। इससे आपकी टेंशन तो कम होती ही है, आपका दिमाग भी शांत रहता है और आप आरामदायक महसूस करते हैं। ये सिर दर्द का सबसे ज़्यादा प्रभावी घरेलू नुस्खा है।
दूसरी जो चीज़ है वो है हर्बल टी या फिर कॉफ़ी। हर्बल टी जैसे कि ग्रीन टी, पुदीना चाय, लौंग की चाय या फिर आप कॉफ़ी कॉफ़ी भी पी सकते हैं। कॉफ़ी पीने से भी सिर दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। ग्रीन टी और कॉफ़ी में कैफ़ीन होता है, जिससे सर दर्द की समस्या बहुत जल्दी दूर हो जाती है। ये माइग्रेन सिर दर्द से राहत प्रदान करने में भी बहुत लाभकारी होता है। एक उपाय आप ये भी कर सकते हैं कि आप हॉट शॉवर ले लें। गर्म पानी से नहाने से थकान दूर होती है, इससे सिर की नसों की भी सिकाई हो जाती है। साथ ही चिंता और तनाव को कम करने में आपकी बहुत मदद मिलती है। ये आपको सिर दर्द से के पिछले हिस्से में दर्द से आराम प्रदान करने में बहुत ज़्यादा लाभकारी साबित हो सकती है। आप सिर दर्द से छुटकारा पाने के लिए 250 ml पानी में दालचीनी और काली मिर्च डालकर तब तक उबालें जब तक कि पानी जलकर आधा ना हो जाए। इसे छान लें और शहद मिलाकर पिएं। आप इसमें नींबू भी मिला सकते हैं। अगर सिर के पीछे दर्द पेट में गैस के कारण हो रहा है तो उससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। पुदीना भी सर दर्द में बहुत लाभकारी होता है। गुनगुने पानी में पुदीने के तेल की एक दो चम्मच डाल लें या फिर चार पांच बूंदें डालकर पीने से भी सिर दर्द से राहत मिलती है। पुदीने के तेल में मौजूद मेंथॉल ब्लड सर्कुलेशन बेहतर बनाने में मदद करता है। ये स्ट्रेस को कम करने में भी मदद करता है और आपको तरोताज़ा महसूस कराता है। ये सिर दर्द में बहुत ज़्यादा लाभकारी हो सकता है।
तो यही थे घरेलू उपाय। और अगर इन सारे उपाय को करने के बाद भी आपको आराम नहीं मिल रहा है, आपके सर का दर्द बढ़ता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है, तो फिर आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। हो सकता है आपको कुछ और प्रॉब्लम हो और जो कि डॉक्टर्स के साथ ही ठीक होगी। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Thanks for watching.